आज जयश्री राम। मैं अध्यक्ष महोदय जी, सभी ने आ, कई वर्षों से सुन रहे हैं, हम हमारे तो लोगों का जन्म भी नहीं हुआ होगा, इतने वर्षों से आ, राम जी का वनवास इस देश के प्रत्येक नागरिक ने, और हमने तो सोशल मीडिया के माध्यम से अभी पिछले कई वर्षों से हमने राम जी के मंदिर के बारे में, उनके इतिहास के बारे में सब पढ़ना लिखना सबने शुरू किया। कई ऑपोजिशन के लोगों ने हमेशा, मोदी जी पिछले दस वर्षों से ये देश में एज ए प्रधानमंत्री जी काम कर रहे हैं, तो उनको हमेशा ही चिढ़ाते थे राम जी का नाम लेके कि राम भगवान के नाम से आपने अपने एजेंडा में डाला था, अब क्या हुआ, कब तारीख बताएंगे, कब राम भगवान का मंदिर बनाएंगे। तो मुझे लगता है ऐसे बदनसीब लोग बहुत कम होते हैं दुनिया में जिनके पास पचास साठ वर्ष रहने के बाद रामलला का मंदिर नहीं बना सके, ना ही राम भगवान को उनकी जगह पे स्थापित कर सके। और ऐसे भी कई लोग होते हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री जी जैसे, जो दस वर्षों में तारीख भी बताई, मंदिर भी बनाया और भव्य पूरे विश्व में हमारी आस्था को कहीं मरने नहीं दिया और मंदिर को स्थापित करके मंदिर भगवान के, राम भगवान के मंदिर में उनकी पूजा आस्था भी हुई। मैं ये बताना चाहती हूँ सर, राजा कैसा होना चाहिए तो राजा भगवान राम जी जैसा होना चाहिए। भाई कैसा होना चाहिए तो भाई लक्ष्मण जी जैसा होना चाहिए। लोकतंत्र के राजा कैसा होना चाहिए तो हमारे देश के प्रधानमंत्री जी जैसा होना चाहिए। ये ये देश का बच्चा बच्चा कह रहा है सर, ये हमारी आवाज नहीं, इस देश में रहने वाला हर व्यक्ति जो भगवान में आस्था रखता है, जिनका विश्वास है राम भगवान जी के लिए, जिनकी आंखों में आस थी कि कोई ऐसा आएगा जिनके हाथ से ये होगा, और लोकतंत्र का मजबूत मजबूत करने वाले भाई कैसे होने चाहिए तो इस देश के गृह मंत्री अमित शाह जी जैसे होने चाहिए। सर, अभी मैंने एक ओवैसी जी को बोलते सुना कि पुरुषोत्तम मर्यादा राम जी के बारे में कि हम उनका आदर करते हैं, सत्कार करते हैं, सम्मान करते हैं, करना पड़ेगा। इस देश में रहना है तो जयश्री राम बोलना पड़ेगा, क्योंकि इस देश के लोगों ने पिछले कई वर्षों से राम भगवान जी के मंदिर के लिए जो आस्था लगा के बैठी थी, इनके नसीब में नहीं थी, वो जिन्होंने राम जी ने खुद, ये क्या निश्चित करेंगे राम भगवान के मंदिर का और राम भगवान जी के समय का, ये तो भगवान ने खुद हमारे देश के प्रधानमंत्री को चुना है कि जिनके हाथ से ये होना था और इस देश में हुआ है, पूरे विश्व ने वो देखा है सर। बहुत सुंदर है सर, चार लाइन कहना चाहूंगी मैं कि तब राम मिले थे लक्ष्मण को सेवा में, अब राम मिले हैं राष्ट्र के सेवा करने से। तब राम मिले थे भारत को शासन करने में, अब राम मिले हैं अपने राष्ट्र धर्म निभाने में। तब राम मिले थे बजरंग बली के सीने में, अब राम मिले हैं राम के नाम जप जप करने में। तब राम मिले थे शबरी की झूठे बेर खिलाने में, अब राम मिले हैं भूखे को भोजन करने से। तब राम मिले थे। और आज मैं इतना ही कहना चाहूंगी सर कि तब राम मिले थे अयोध्या के को मर्यादाओं में, आज अब भी राम मिले हैं भारत के पहचान में। मैं इस देश के जितने भी सर, उस दिन जिस दिन राम मंदिर का स्थापना हो रहा था, हमारे राम लल्ला जब स्थापित हो रहे थे, उनकी पूजा हो रही थी, हर किसी के इस देश में रहने वाले के आंखों में वो आंसू थे कि आज तक हम अपने घरों में रह रहे हैं, हिंदुस्तान में रह रहे हैं, अपने छतों में हैं, पर जिस भगवान के आस्था पे ये पूरा देश चल रहा है उनको ही हम उनका घर नहीं दे पाए। पर ये पिछले दस वर्षों में जो चमत्कार इस देश ने किया है, आने वाले समय में वो उससे भी ज्यादा बड़ा चमत्कार हमारे देश के प्रधानमंत्री और जिन जिनका भी योगदान ये मंदिर के लिए है, सभी कार सेवक, सभी संत, सभी महाराज जिन्होंने भी आस्था बांध के रखी थी, ऐसे कई संत हैं जिन्होंने 35 वर्ष उस टीन के झोपड़े में रखकर राम जी की पूजा की है। तो मुझे लगता है उन सभी को दिल से नमन करना चाहूंगी। हम इतने बड़े नहीं कि उन्हें नमन भी कर पाए, क्योंकि जिनके रक्तों से वो एक एक ईंट बनी है, मुझे लगता है उनको नमन करने से उनका भुगतान नहीं होगा। पर इस पार्लियामेंट में हमारे देश के प्रधानमंत्री जी, हमारे देश के गृह मंत्री जी और जितने भी पार्लियामेंटेरियन यहाँ पर बैठे हैं, ये आज का इस टर्म का, इस समय का आखिरी पार्लियामेंट स्पीच हमारा सभी का है। तो सभी हमारे आदरणीय पार्लियामेंटेरियन से, आपसे स्पीकर साहब, हमारे बिरला साहब से, हमारे मंत्री जी से, सबसे मैं आशीर्वाद लेंगे कि इस मैदान में उतरे हैं तो जयश्री राम का नारा लेके फिर वो मैदान उसी तरीके से हमारे देश के प्रधानमंत्री फतेह करेंगे। इतनी ही प्रार्थना मैं राम भगवान से करती हूँ और सभी से आशीर्वाद लेती हूँ। जयश्री राम।